इधर आओ, कैमरा दिखाओ, इसमें कैमरा लगा हुआ है। ये लगा कैमरा, देखो ये रहा, ये कैमरा लगा हुआ है इसमें, ये रहा बकायदा, ये रहा, ये प्लेट है, ये न, इससे निकाल।
हाँ हाँ हाँ, सही सही कह रहे हो आप। ये देखो ये ये देखो ये ये देखो ना अरे गुरुजी ये रहा देखो।
हाँ हाँ, ये ये देखो, ये कैमरा है गुरुजी, ये रहा, ये देखो, ये बाहर निकल आई है, ये देखो, ये चिप चालू है, देखो।
ये देखो।
तो देखा आपने ATM में किस तरह से हमारे कार्ड की इंफॉर्मेशन चुराने के लिए, हमारे कार्ड की क्लोनिंग करने के लिए यहाँ पर टेक्निक्स अपनाए जा रहे हैं। अब आप में से बहुत से लोग कंफ्यूज होंगे आखिर ये क्या है, किस तरह से इस टेक्निक का यूज किया जाता है और इससे कैसे बचे। चलिए मैं आपको सिंपल में समझाता हूँ। वीडियो में आपने जो फ्रॉड देखा इसे हम कहते हैं Card Cloning। Technology की दुनिया में इसे एक दूसरे नाम से भी जाना जाता है, Skimming. अब आप बोलोगे Skimming क्या है? सिंपल और आसान भाषा में बताऊं तो Skimming एक मेथड है, एक तरीका है या फिर कह लो टेक्निक है जिसमें सॉफ्टवेयर और एक हार्डवेयर यानी कि कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का इस्तेमाल करके यहाँ पर आपके कार्ड की डिटेल्स को चुराया जाता है और उसका एक सेम डुप्लीकेट कार्ड बनाया जाता है, सेम वैसे ही देखने वाला या फिर कह लो क्लोनिंग बनाया जाता है और इसकी मदद से आपके अकाउंट से पैसे को निकाला जाता है, यहाँ पर आपके अकाउंट के पैसे को चुराया जाता है, वो भी बिना आपके परमिशन के। और ये जो फ्रॉड है आपके साथ कभी भी कहीं भी हो सकता है, जहां भी आप अपने ATM, debit card, credit card का इस्तेमाल करते हो, चाहे ATM Machine में जाके कैश निकालना हो, कहीं पे जाके शॉपिंग करना हो, कहीं पे पेमेंट करना हो, कहीं रेस्टोरेंट चले गए वहां पर अगर आप पेमेंट करते हैं वहां पर कार्ड आपका स्वाइप होता है, या फिर कोई भी जगह पे जहां पर भी दोस्तों आपका ATM card, debit card, credit card use होगा वहां पर आपके साथ ये स्कैम या फिर कह लो फ्रॉड हो सकता है। और हाँ दोस्तों, इसकी खासियत यह है कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके Credit Card, Debit Card या फिर कह लो ATM card की क्लोनिंग हो चुकी है। अब सवाल उठता है कि आखिर में ये फ्रॉड होता कैसे है? वेल, जब भी आप कहीं पे भी अपना कार्ड स्वैप करते हो, कार्ड यूज करते हो, चाहे वो ATM हो या फिर कहीं पे भी शॉपिंग मॉल पे हो जहाँ पे शॉपिंग कर रहे हो और आप अपना कार्ड स्वैप कर रहे हो, तो जो फ्रॉड होते हैं, जो ये स्कैम करते हैं, वो बेसिकली उस जगह पे जो ATM होता है जिसमें आप कार्ड डालते हो, जो कार्ड रीडर होता है उसका क्लोन बना देते हैं। इसके अलावा जो मशीन होता है कार्ड रीडर, जो आप रेस्टोरेंट में देखते हो या फिर शॉपिंग मॉल में देखते हो, उसका भी वो डुप्लीकेट बना देते हैं। और जैसे ही दोस्तों आप अपना कार्ड स्वैप करते हो तो आपके कार्ड की दोस्तों जो सारी डिटेल है वो स्टोर कर लेता है। तो चलिए मैं आपको एक लाइव वीडियो एग्जाम्पल से समझाता हूं ताकि आपको बेटर समझ में आ जाए। आप किसी भी ATM में जाते हैं, सबसे पहले क्या करते हैं, आप अपना कार्ड डालते हैं उस कार्ड रीडर में। ATM के जो कार्ड रीडर है दोस्तों वो आपके कार्ड की डिटेल्स रीड कर लेता है, तभी आप उसका पासवर्ड एंटर करते हैं। बट यहाँ पर हैकर करता क्या है, उस कार्ड रीडर की जगह पे जहाँ पे भी आप अपना कार्ड डालते हैं उसके ऊपर एक और कार्ड रीडर ऐड कर देता है। यस, और वो कार्ड रीडर दोस्तों हैकर ने कस्टमाइज किया होता है यहाँ पर, जो भी जो भी फ्रॉड कर रहा है, और उसे दोस्तों उसमें ऐसा सॉफ्टवेयर डाला जाता है कि वो आपके कार्ड की दोस्तों यानी कि आपके ATM card, Debit Card की जो डिटेल है वो सारी की सारी स्टोर कर लेता है और आपको पता भी नहीं चलता। आपको लगेगा कि आप तो नॉर्मल ATM में अपना कार्ड डाल रहे हो, बस इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करोगे, आप सिंपल यहाँ पर अपना पिन एंटर करोगे, जो भी ATM card का पिन यहाँ पर आपने डाला हुआ है वो डालोगे और आपको लगेगा आप तो कैश निकाल रहे हो। बट हैकर क्या करता है, जहाँ पर आप अपना पिन एंटर करते हो, नंबर पैड होते हो, उसके जस्ट ऊपर दोस्तों एक कैमरा यहाँ पर फिट कर देता है और वो इस तरह से फिट कर देता है कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि वहाँ पर कैमरे में आप जो भी पिन एंटर कर रहे हो वो वहाँ पर नोट हो जा रहा है। यस, और यहाँ पर अगर आप उसे निकालने की कोशिश करोगे तो वो निकल जाएगा ईजिली, बट ये चीज़ आपको पता नहीं है। हैकर ने इस तरह से उसे फिट किया होता है कि वो आपको लगेगा ही नहीं, आपको लगेगा कि ये रियल तरीके से यहाँ पर फिट किया गया है। मतलब एक तरीके से आप फ्रॉड के शिकार हो गए। और आप जो भी पिन एंटर करोगे, कैश तो उस वक्त आपका निकल जाएगा, लेकिन दोस्तों आपका जो पिन है और जो कार्ड डिटेल है वो हैकर के पास चला जाएगा। हैकर अपने मेमोरी कार्ड या फिर जो भी उसमें पेन ड्राइव लगाया, जो भी स्टोरेज डिवाइस लगाया, उसमें स्टोर कर लेगा और वो सारी डिटेल को ले जाके वो हैकर आपके कार्ड की क्लोनिंग करना शुरू कर देगा। वो सारी डिटेल यहाँ पर हैकर के पास है और साथ में आपके ATM का पिन भी है। तो हैकर क्या करेगा, एक नया कार्ड लेगा और वो जो सारी डिटेल है उस कार्ड में डाल देगा एंड जहाँ पे भी ATM है वहाँ पे जाएगा, उस कार्ड को स्वाइप करेगा, जो भी ATM पिन है वो सिंपली वहाँ पे एंटर करेगा और बस आपके अकाउंट से चुटके में पैसे गायब। हम्म अब सवाल आता है यार आखिर में हम इससे बचे कैसे? वेल, बचना बहुत ही सिंपल है। छोटी छोटी सावधानियां यहाँ पर आपको बरतनी पड़ेगी और आप हमेशा सेफ रहोगे, आपके कार्ड को क्लोनिंग होने से बचा सकते हो। वेल, अगर आप देखोगे आजकल के जितने भी दोस्तों ATM card, debit card, credit card आपको देखने को मिलते हैं, उन सभी में दोस्तों यहाँ पर चिप एंड पिन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है। जहां पर आप नोटिस करोगे कार्ड में हमेशा वो एक चिप दिया जाता है जिसमें दोस्तों जो भी इंफॉर्मेशन होती है ना वो एनक्रिप्टेड रहती है। और अगर दोस्तों कोई हैकर अगर आपके कार्ड की क्लोनिंग करने की कोशिश भी करता है तो जो एनक्रिप्टेड यहाँ पे इंफॉर्मेशन है उसे डिक्रिप्ट करना, यानी कि उसे एक रीडेबल फॉर्म में या फिर कह लो उस कोड को डिक्रिप्ट करना बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। तो या अगर ऐसे ATM card, debit card आप इस्तेमाल करते हो तो काफ़ी हद तक यहाँ पर उस कार्ड की क्लोनिंग करना मुश्किल है, बट नामुमकिन नहीं है। मैं आपको बता दूं इंटरनेट की दुनिया में कुछ भी यहाँ पर हैक हो सकता है, जो भी इंटरनेट से जुड़ी है सब कुछ हैक हो सकता है। अब इससे बचने के लिए दोस्तों हमेशा आपको छोटी-छोटी यहाँ पर टिप्स अपनानी है। फॉर एग्जांपल के लिए अगर आप किसी ATM card में जाओ यहाँ पर, तो सबसे पहले यहाँ पर देखना जिस तरह से यहाँ पर दोस्तों जो कार्ड रीडर है वो बाहर निकल जाता है, तो कोशिश करना जब भी आप किसी ATM में अपना कार्ड डालो तो जो कार्ड रीडर है उसे हल्का सा खींच के कोशिश करना निकालने की। अगर वो नकली होगा, डुप्लीकेट होगा, तो हल्के से खींचने पर ही दोस्तों वो बाहर आ जाएगा। अगर नहीं आता तो इसका मतलब है वो सही है और इस पर आप अपना कार्ड डाल सकते हो। इसके अलावा जब भी दोस्तों आप यहाँ पर ATM Machine में जाते हो और अपना पासवर्ड एंटर करते हो तो पासवर्ड एंटर करने के ऊपर सिंपली ऐसे हाथ रख लो, ताकि अगर उसके ऊपर कुछ भी कैमरा लगा हो तो वो आपके पिन को या फिर पासवर्ड को यहाँ पर रिकॉर्ड ना कर पाए। तो हाथ रख के यहाँ पर पिन हमेशा एंटर करें। इससे क्या होगा, अगर उसमें कार्ड रीडर लगा भी होगा यहाँ पर या फिर कैमरा लगा भी होगा तो उसको पिन आपका पता नहीं चल पाएगा, जिससे वो आपके कार्ड की क्लोनिंग नहीं कर पाएगा। एंड हाँ, अगर आप कहीं पे भी शॉपिंग मॉल में जाओ, शॉपिंग करते हो, कहीं भी रेस्टोरेंट पे जाते हो, पेमेंट करते हो अपने Credit Card, Debit Card या फिर ATM card से, तो हमेशा पिन एंटर करते वक्त छुपा के एंटर करें। बहुत से लोग सोचते हैं कि यार ओपनली यहाँ पर क्या ही कर लेगा मेरे पिन का पासवर्ड लेके, ATM तो मेरे पास है, बट ये गलती आपको नहीं करनी है। आपके कार्ड की क्लोनिंग कभी भी हो सकती है, आपके साथ फ्रॉड कभी भी हो सकता है। तो जो पिन आप एंटर कर रहे हो पेमेंट करते वक्त वो हमेशा छुपा के करें। अब बहुत से लोग बोलते हैं यार आसपास तो कोई नहीं, चलो एंटर कर देते हैं, बट ऊपर कहीं पे भी दोस्तों कैमरा लगा हो सकता है, पता नहीं है। तो हमेशा कार्ड पे पेमेंट करते वक्त, कार्ड ट्रांजैक्शन करते वक्त हमेशा अपने पिन को छुपा के एंटर करें, किसी को बताए ना, किसी को पता ना चले। यस, ये छोटी छोटी जो टिप्स हैं, इन टिप्स को अपना के दोस्तों आप Card Cloning से बच सकते हैं या फिर कह लो Skimming से बच सकते हैं। आई होप दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और वीडियो को शेयर कर देना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये जानकारी पहुंच सके। चैनल को Subscribe कर लेना, बेल आइकन पर दबा लेना ऐसे ही वीडियोस के लिए। कुछ भी सवाल नीचे कमेंट कर सकते हो। एंड हाँ, मिलता हूँ मैं आपको ऐसे ही एक और नए और इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।